Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello students, a very good morning to all of you. स्वागत है आप सभी का mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। So very good morning everyone. जितने भी लोग कनेक्ट हुए, एक बार फटाफट से आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, क्योंकि आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे weekly current affairs को। पूरे वीक में हम लोगों ने जो भी पढ़ा था उसको हम आज की क्लास में कंप्लीटली ए टू जेड क्या करेंगे, रिवाइज करेंगे। ठीक है, तो फटाफट से आप लोग एक बार क्या कर दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, जिससे और भी लोग हमारे साथ कनेक्ट हो सकें। चलिए सो स्टार्ट करते हैं और बात कर लेते हैं हमारे आज के morning thought of the day से कि हमारा आज का मॉर्निंग थॉट क्या है। सो, कल एक थॉट शेयर किया था राहुल ने और ये एक बहुत ही अच्छा सा थॉट था जिसको आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। That is, अगर आपको लाइफ में सक्सीड होना है, है ना, जीवन में अगर आपको सफल होना है तो कुछ बातें हैं जिनको आपको इग्नोर करना पड़ेगा। कहते हैं ना, when something is really important to you, you look for solution not excuses. तो अगर आपके लिए कोई चीज़ सच में इंपॉर्टेंट है तो आप क्या करेंगे, उसका सॉल्यूशन ढूंढेंगे, ना कि आप बहाने बनाएंगे। तो अगर आपको लाइफ में सक्सीड होना है तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको क्या करना पड़ेगा, इग्नोर करना पड़ेगा। सबसे पहला पॉइंट, लोग क्या कहेंगे, इसको अपनी लाइफ से हटा दीजिए, क्योंकि कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, तो इसको हटा दीजिए। दूसरा, मुझसे नहीं होगा, ये लाइन आपके, अ, जो बुक है ना, जो डिक्शनरी है, उसमें होना ही नहीं चाहिए, क्योंकि ऐसा कोई भी काम नहीं है जो आप ना कर सकते हो। बस आपको क्या करना है, अपने पोटेंशियल को एक बार रियलाइज़ करना है कि आप में क्या पोटेंशियल है, तो ये भी आपको क्या करना है, अपने लाइफ से इस लाइन को भी डिलीट करना है। दूसरा, मेरा मूड नहीं है, तो कोई भी काम करने का कभी कोई एक पर्टिकुलर मूड नहीं बनता है, मूड बनाना पड़ता है, है ना। तो मेरा मूड नहीं है, ये भी आपको क्या करना है, अवॉइड करना है। दूसरा, मेरी किस्मत खराब है, किस्मत किसी की अच्छी या बुरी नहीं होती है, किस्मत हमारे कर्मों से बनती है। तो अगर आपका कर्म अच्छा है तो आपकी किस्मत भी अच्छी होगी, तो इसको भी क्या करना है, आपको डिलीट करना है अपने लाइफ से। नेक्स्ट पॉइंट is, मेरे पास टाइम नहीं है, तो टाइम भी होता नहीं है, टाइम निकाला जाता है, टाइम बनाया जाता है ना। तो ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो क्या करना है, अपने लाइफ से आपको इन सभी पॉइंट्स को डिलीट करना है। अगर इन सभी पॉइंट्स को आपने इग्नोर कर दिया, अवॉइड कर दिया, तो आपको सक्सीड होने से कोई नहीं रोक सकता। कहते हैं ना, अगर सिर्फ कहने से सब कुछ हो जाता तो सब कुछ कहा जा सकता है। सिर्फ कहने से हम कोशिश करेंगे, कोशिश हो नहीं जाएगी, आपको करना पड़ेगा। ठीक है, तो अगर सच में आप सक्सीड होना चाहते हैं तो आपको कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, तभी आप सक्सीड होंगे। So very well done Rahul, बहुत दिन बाद एक अच्छा सा थॉट, अ, थॉट किसी ने शेयर किया जिसको आप लोगों के साथ हमने यहाँ पर क्या किया, शेयर कर दिया। सो इसी पॉजिटिव से थॉट के साथ, and I really hope so कि इसका थोड़ा सा असर आप लोगों पर हुआ होगा और इन लाइंस को आप अपनी लाइफ में कभी यूज नहीं करेंगे। सो इस पॉजिटिव से थॉट के साथ स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेशन और बात करते हैं हमारे आज के टॉप चैंपियंस की। तो एज ऑलवेज संडे को आ, कोई पर्टिकुलर नाम नहीं होता है, जितने भी लोग डेली हमारी क्लास में आते हैं वो सभी क्या है, हमारे चैंपियन हैं एंड विनर हैं। So congratulation to each and everyone, जितने भी हमारे रेगुलर व्यूअर्स हैं जो डेली हमारी क्लास में आते हैं, क्लास अटेंड करते हैं और बहुत ही ऑनेस्टी के साथ पढ़ते हैं, वो सभी क्या है, हमारे चैंपियन हैं और विनर हैं। अब स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेशन और आते हैं पहले क्वेश्चन पर। फटाफट से आप लोग आंसर बताइएगा। पूरे वीक में हमने जो भी पढ़ा है उसको हम क्या करेंगे, आज रिवाइज करेंगे, ठीक है। सो हमारा पहला क्वेश्चन है, Which city has won the Spanish Super Cup for the fourteenth time? आपको बताना है कौन से शहर ने fourteenth time Spanish Super Cup को जीता है। ग्रेनेडा, बार्सिलोना, एलिकेंटे या फिर सेलेमेंका। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, जल्दी से कमेंट करके बताइए। Is it option number one, two, three और फोर? जल्दी से कमेंट करके बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। Which city has won the Spanish Super Cup for the fourteenth time? Okay, so very well done everyone. इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बार्सिलोना। क्या है correct answer? Barcelona is the correct answer. Now come to the our next question and our next question is in which city, आपको बताना है कौन सी सिटी में World Economic Forum Centre for the fourth industrial revolution been chosen to the to be hosted. आपको बताना है in which city has the World Economic Forum Center for the fourth industrial revolution been chosen to be hosted? So fourth industrial revolution के लिए कौन सी सिटी को सेलेक्ट किया गया है as a World Economic Forum Center? जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। पुणे, चेन्नई, अहमदाबाद या फिर हैदराबाद? क्या होगा इसका आंसर, जल्दी से कमेंट करके बताइए। Is it Pune, is it Chennai, is it Ahmedabad और is it Hyderabad? Okay, so very well done everyone. इसका जो करेक्ट आंसर है वो है हैदराबाद। क्या है correct answer? Hyderabad is the correct answer. So fourth industrial revolution के लिए जिस सिटी को सेलेक्ट किया गया है as a World Economic Forum Centre, वो सिटी कौन सी है? वो सिटी है आपकी Hyderabad. Next question is in which country were nationwide strikes held against government plans to raise the retirement age by two years to sixty four? So जो रिटायरमेंट एज है उसको दो साल से बढ़ाकर 64 करने के लिए सरकार की योजना के खिलाफ किस देश ने देशव्यापी हड़ताल किया है? फिजी, फिनलैंड, फ्रांस, इरिट्रिया। क्या होगा इसका आंसर, जल्दी से बताइए। Is it Fiji, is it Finland, is it France और इज इट इरिट्रिया? फटाफट से बताइए इसका आंसर क्या होगा। ओके, वेरी गुड। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है फ्रांस। क्या है correct answer? France is the correct answer. Now come to the our next question and our next question is which country announced joint naval drills with Russia and China? आपको बताना है किस देश ने रसिया और चाइना के साथ संयुक्त नौसेना अभ्यास की घोषणा की है। South Africa, Saint Lucia, South Sudan या फिर साउथ कोरिया। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, जल्दी से बताइए। Which country has announced joint naval drill with Russia and China? जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा।
South Africa, Saint Lucia, South Sudan या फिर South Korea. Okay, very well done everyone. So यहाँ पर बहुत से लोग करेक्ट आंसर बता रहे हैं, दैट इज साउथ अफ्रीका। क्या है correct answer? South Africa is the correct answer. Next one is which state's higher education department issued an order to implement menstrual and maternity leaves for students in universities. So universities में जो भी गर्ल स्टूडेंट हैं उनको मेंस्ट्रुअल और मैटरनिटी लीव प्रोवाइड करने वाला पहला स्टेट कौन सा बना है? गोवा, केरला, हरियाणा या फिर पंजाब। यहाँ पर जो भी गर्ल स्टूडेंट हैं इनकी जो अटेंडेंस है इसको 75% से रिड्यूस करके 73% कर दिया गया है, क्योंकि यहाँ पर इनको मेंस्ट्रुअल और मैटरनिटी लीव प्रोवाइड की जाएगी। तो ऐसा करने वाला कौन सा पहला राज्य बना है? गोवा, केरला, हरियाणा या फिर पंजाब। क्या होगा answer? Okay, very good. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है केरला। क्या है correct answer? Kerala is the correct answer. Now come to the our next question, and our next question is for which year has Tamil Nadu Mercantile Bank Limited has been honored with the Best Small Bank Award? आपको बताना है बेस्ट स्मॉल बैंक अवार्ड जो कि recently Tamil Nadu Mercantile Bank Limited को दिया गया है, ये कौन से ईयर के लिए दिया गया है? 2020, 2021, 2022 या फिर 2023। क्या होगा इसका correct answer? Is it option number 1, 2, 3 और 4? 2020, 21, 22 या फिर 23? कौन से ईयर के लिए तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक लिमिटेड को बेस्ट स्मॉल बैंक अवार्ड दिया गया है? वेरी गुड, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है 2022। क्या है correct answer? 2022 is the correct answer. Next question is which edition of the Aero India 2023 will be held at Air Force Station Yelahanka Bengaluru from 13th to 17th February 2023? आपको बताना है ये जो एरो इंडिया 2023 है इसका कौन सा एडिशन अभी, आ, थर्टींथ से सेवनटीन्थ फरवरी को बेंगलुरु में ऑर्गेनाइज किया जाएगा? इलेवेंथ, ट्वेल्थ, थर्टींथ या फिर फोर्टीन्थ। एरो इंडिया 2023 का कौन सा एडिशन इस बार बेंगलुरु में ऑर्गेनाइज किया जाएगा फरवरी मंथ में? जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या है। इलेवेंथ, ट्वेल्थ, थर्टींथ या फिर fourteenth. Okay, very well done everyone. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है फोर्टीन्थ। कौन सा एडिशन है ये? फोर्टीन्थ एडिशन है, ठीक है। Okay, next question is India's deepest metro station to be built in which city? India का जो डीपेस्ट मेट्रो स्टेशन है ये कौन सी सिटी में बनाया जाएगा? कोलकाता, मुंबई, पुणे या फिर Kochi? And this is one of the most important question, maybe ये आपके अपकमिंग Exams में पूछे जा सकते हैं कि इंडिया का जो डीपेस्ट, uh, डीपेस्ट मेट्रो स्टेशन है ये कौन सी सिटी में बनाया जाएगा? कोलकाता, मुंबई, पुणे, कोची। जल्दी बताइए क्या होगा इसका आंसर।
Okay, very well done everyone. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है पुणे। क्या है correct answer? Pune is the correct answer. So इसका करेक्ट आंसर पुणे है। चलिए next question is which state's chief minister has inaugurated an international craft summit recently? आपको बताना है किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हाल ही में एक अंतरराष्ट्रीय शिल्प शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया है। सो इंटरनेशनल क्राफ्ट समिट का इनॉग्रेशन इनमें से कौन से स्टेट के चीफ मिनिस्टर के द्वारा किया गया? असम, उड़ीसा, राजस्थान, बिहार। क्या होगा आंसर? जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा? असम, उड़ीसा, राजस्थान या फिर Bihar? Okay, very good. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है उड़ीसा। क्या है correct answer? Orissa is the correct answer. Next one is what is the rank of India in global fire power index 2023? So global fire power index 2023 में इंडिया की रैंक क्या है? थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ या फिर सिक्स्थ? और टॉप पर कौन है ये भी आपको बताना है, ठीक है। इंडिया की रैंक कितनी है ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में ये आपको बताना है, और कौन सी कंट्री ने टॉप किया है इस इंडेक्स में ये भी आपको बताना है। जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा? थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ या फिर sixth? Very well done. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है फोर्थ। इंडिया की रैंक कितनी है? इंडिया की रैंक फोर्थ है। आपको बताना है कौन सी कंट्री ने इसमें टॉप किया है, ठीक है। तो कौन सी कंट्री ने टॉप किया है ये भी आपको कमेंट करके बताना है। ओके, चलिए next question is which country's president Nguyen Xuan Phuc has announced his resignation following corruption scandals. आपको बताना है रिसेंटली इनमें से कौन सी कंट्री के प्रेसिडेंट जो कि गुयान जुआन फुक है इन्होंने रेजिग्नेशन अनाउंस किया है? वेनेजुएला, वियतनाम, जिम्बाब्वे या फिर न्यूजीलैंड? जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। किस देश के राष्ट्रपति गुयेन जुआन फुक ने भ्रष्टाचार घोटालों के बाद अपने इस्तीफे की घोषणा की है? वेनेजुएला, वियतनाम, जिम्बाब्वे या फिर न्यूजीलैंड? क्या होगा इसका answer? Very well done. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है वियतनाम। क्या है correct answer? Vietnam is the correct answer. अच्छा, अभी रिसेंटली जेसिंडा अर्डर्न ने भी रेजिग्नेशन दे दिया था अपने पदभार से, है ना। तो वो कौन सी कंट्री की है और उनकी जगह पर किसको प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट किया गया है, जल्दी से कमेंट करके बताइए। जेसिंडा अर्डर्न जिन्होंने अपने प्राइम मिनिस्टर के पोस्ट से रिजाइन दे दिया है, वो कौन सी कंट्री की प्राइम मिनिस्टर है और उनकी जगह किसको अपॉइंट किया गया है? दोनों क्वेश्चन का आंसर जल्दी से कमेंट करके बताइए। तब तक आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एंड और next question is which Indian union territory has completely shifted to an e governance mode. आपको बताना है इनमें से कौन सा यूनियन टेरिटरी है जो कंप्लीटली ई गवर्नेंस मोड पर शिफ्ट हो गया है? तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल, नागालैंड या फिर जम्मू एंड कश्मीर? जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। कौन सा भारतीय केंद्र शासित प्रदेश पूरी तरह से ई गवर्नेंस मोड में स्थानांतरित हो गया है? तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल, नागालैंड या फिर जम्मू एंड कश्मीर?
क्या होगा answer? Okay, very well done everyone. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है जम्मू एंड कश्मीर। क्या है correct answer? Jammu and Kashmir is the correct answer. Okay, चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एंड और next question is which country's prime minister Jacinda Ardern is stepping down in February month. अभी जस्ट मैंने आपसे ये क्वेश्चन पूछा था कि कौन सी कंट्री की प्राइम मिनिस्टर जेसिंडा अर्डर्न ये फरवरी मंथ में अपने पदभार को छोड़ रही हैं, है ना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? ऑलरेडी इसका आंसर हाईलाइटेड है, that is New Zealand, है ना। अब यहाँ पर आप ये बता दीजिए कि इनकी जगह किसको कहा गया है कि उनको प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट किया जाएगा, है ना। सो न्यूजीलैंड के जो नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं उनका नाम क्या है, ये आप कमेंट्स करके बता दीजिए जल्दी से। ओके, चलिए तब तक आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एंड और next question is which state government and the centre have decided not to convert the Jain site of Sammed Shikharji into a tourism hub. आपको बताना है किस राज्य सरकार और केंद्र ने सम्मेद शिखरजी के जैन स्थल को पर्यटन हब में परिवर्तित नहीं करने का निर्णय लिया है कि उसको हम टूरिज्म हब में कन्वर्ट नहीं करेंगे। मिजोरम, झारखंड, गोवा, उत्तराखंड। क्या होगा इसका answer? Which state government and the center have decided not to convert the Jain site of Sammed Shikharji into a tourism hub? Is it Mizoram? Is it Jharkhand? Is it Goa? Or is it Uttarakhand? इसका आंसर क्या होगा? Okay, very good. सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है झारखंड। क्या है correct answer? Jharkhand is the correct answer. Now come to the our next question, and our next question is which film will be screened at the SCO Film Festival 2023? हमारा जो SCO Film Festival है इसके स्क्रीनिंग में, ओपनिंग सेरेमनी में कौन सी फिल्म को प्रदर्शित किया जाएगा, कौन सी फिल्म की स्क्रीनिंग होगी? पठान, ट्रिपल आर, तुलसीदास जूनियर या फिर द कश्मीर फाइल्स। क्या होगा इसका आंसर, जल्दी से बताइए। Pathaan, triple R, Tulsidas junior या फिर द कश्मीर फाइल्स। क्या होगा इसका आंसर? ओके, सो यहाँ पर कुछ लोग गलत आंसर बता रहे हैं, कुछ लोग सही आंसर बता रहे हैं। So very well done everyone. जिन लोगों ने तुलसीदास जूनियर बताया उनका आंसर बिल्कुल भी करेक्ट है। So very well done everyone, Tulsidas junior is the correct answer. चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एंड और next question is where is the first G twenty health working group meeting under India's G twenty presidency taking place? आपको बताना है जो पहला G twenty health working group meeting है इंडिया के जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के अंडर, ये आपका कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया? कोझिकोडे केरला, कायामकुलम केरला, तिरुवनंतपुरम केरला या फिर नन ऑफ दीज। क्या होगा इसका answer? First G twenty health working group meeting ये आपका कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया? कोझिकोडे, कायामकुलम, तिरुवनंतपुरम और ये तीनों आपका केरला में है। क्या होगा इसका आंसर? फटाफट से कमेंट करके बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा।
Okay, so very good, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है त्रिवंतपुरम, केरला। क्या है correct answer? Thiruvananthapuram is the correct answer. चलिए next question is which two cities is the Indian Air Force launching Kargil courier service between. आपको बताना है किन दो सिटीज के बीच में जो हमारी इंडियन एयरफोर्स है वो कारगिल कोरियर सर्विस को लॉन्च कर रही है। Kargil and Pahalgam, Kargil and Pulwama, Kargil and Jammu, Kargil and Kishtwar. क्या होगा करेक्ट आंसर? वो कौन से दो शहर हैं जिनके बीच में हमारी जो इंडियन एयरफोर्स है वो कारगिल कोरियर सर्विस को लॉन्च कर रही है? और ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा? Kargil and Pahalgam, Kargil and Pulwama, Kargil and Jammu, Kargil and Kishtwar. और इसका जो करेक्ट आंसर है वो है कारगिल एंड जम्मू। क्या है correct answer? Kargil and Jammu is the correct answer. Okay, now come to the our next question, and our next question is to which profession did Nilmani Phukan belong before passing away? Nilmani Phukan ji, इनका नाम आप लोगों ने सुना होगा, इनको ज्ञानपीठ अवार्ड से सम्मानित किया गया था। अब आपको पता चल गया होगा कि ये कौन से फील्ड से बिलोंग करते हैं ना। सो, इनको ज्ञानपीठ अवार्ड से सम्मानित किया गया था और रिसेंटली अभी इनका देहांत हो गया। तो ये कौन से फील्ड से बिलोंग करते हैं? ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया था, तो ऑब्वियसली ये क्या है, ये एक पोएट है, है ना। सो फेमस आसमीज पोएट, ये असम से बिलोंग करते हैं नीलमणि फूकन जी, और इनका हाल ही में देहांत हो गया। ठीक है, चलिए next question is eighteenth national disaster response force day is celebrated on. जो हमारा नेशनल डिसास्टर रिस्पॉन्स फोर्स है, इस बार इसका एटीन्थ एडिशन सेलिब्रेट किया गया। ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? National disaster response force day ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? सिक्सटीन्थ जनवरी, टेंथ जनवरी, नाइनटीन्थ जनवरी या फिर ट्वेंटियथ जनवरी। और इस बार इसका 2023 में कौन सा एडिशन था? तो ये आपका एटीन्थ एडिशन था। ठीक है, आपको बताना है ये सेलिब्रेट कब किया जाता है, जल्दी से बताइए। सिक्सटीन, टेंथ, नाइनटीन्थ या फिर ट्वेंटियथ जनवरी। क्या होगा इसका answer? Okay, very good. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है नाइनटीन्थ जनवरी। क्या है correct answer? Nineteenth January is the correct answer. So national disaster response force day ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? नाइनटीन्थ जनवरी को। और एडिशन कौन सा है? नाइनटीन के एक दिन पहले, यानी कि एटीन्थ एडिशन है, है ना। एटीन्थ एडिशन है और नाइनटीन्थ जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। सीक्वेंस में आप इसको याद कर सकते हैं, ठीक, कौन सा एडिशन है और कब सेलिब्रेट किया जाता है। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, एंड और next question is who is the fifth Indian and youngest ever to score one day international 200। So one day 200 score करने वाले पांचवें भारतीय और सबसे कम उम्र के प्लेयर कौन बने हैं? ईशान किशन, रोहित शर्मा, शुभमन गिल या फिर सूर्य कुमार यादव। क्या होगा इसका आंसर, जल्दी से बताइए। <coughs> Who is the fifth Indian and youngest ever to score ODI 200? जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा? ईशान किशन, रोहित शर्मा, शुभमन गिल या फिर सूर्य कुमार यादव।
Okay, very well done everyone. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है शुभमन गिल। क्या है correct answer? Shubman Gill is the correct answer. Next question is which railway station has been awarded the green railway station certificate. आपको बताना है इनमें से कौन से रेलवे स्टेशन को अभी recently green railway station certificate, uh, certificate से सम्मानित किया गया। Varanasi cantt, Bhopal railway station, Visakhapatnam railway station या फिर देहरादून रेलवे स्टेशन। क्या होगा आंसर? इनमें से कौन सा रेलवे स्टेशन है जिसको recently green railway station certificate से सम्मानित किया गया? Varanasi cantt, Bhopal railway station, Visakhapatnam railway station या फिर देहरादून रेलवे स्टेशन। क्या होगा answer? Okay, very good. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है विशाखापट्टनम रेलवे स्टेशन। क्या है correct answer? Visakhapatnam railway station is the correct answer. Next one is Indian Railways has introduced which module for maximum capacity utilization and income generation by regularly analyzing the moment of demand in each train in reserved express train. Question का मतलब समझ में आया? क्वेश्चन का मतलब ये है कि इंडियन रेलवे ने जो हमारी रिजर्व्ड एक्सप्रेस ट्रेन है उसमें जितनी भी ट्रेन है उनकी जो भी डिमांड है, है ना, उनकी जो भी डिमांड है मूवमेंट को उसको ये क्या करेंगे, रेगुलरली एनालाइज करेंगे और उससे इनकम जनरेट करेंगे। इसके अलावा इनकी जो मैक्सिमम कैपेसिटी है उसको यूटिलाइज करेंगे, है ना। तो आपका जो ये ट्रेन वेटिंग वगैरह रहता है, अब आपका ये वेटिंग वाला प्रॉब्लम क्लियर हो जाएगा, कंफर्मेशन वगैरह आपको ऑन द स्पॉट मिल जाएगा, है ना। तो इसके लिए एक मॉड्यूल हमारे इंडियन रेलवे ने इंट्रोड्यूस की है, उसका नाम क्या है? Ideal train profile, ideal train, train expert या फिर ट्रेन प्रोफाइल। क्या होगा इसका आंसर? जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। <coughs> वेरी गुड। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ideal train profile. So ideal train profile is the correct answer. Next question is who has inaugurated North India's largest floating solar project of 2000 kilowatt power in Chandigarh? आपको बताना है चंडीगढ़ में इनमें से किसने नॉर्थ इंडिया का जो लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट है इसका इनॉग्रेशन किया? नरेंद्र मोदी, अमित शाह, बनवारी लाल पुरोहित या फिर मनोहर लाल खट्टर। इनमें से किसने चंडीगढ़ में नॉर्थ इंडिया का जो लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट है इसका इनॉग्रेशन किया? Is it Narendra Modi, is it Amit Shah, is it Banwari Lal Purohit और इज इट मनोहर लाल खट्टर? जल्दी बताइए आंसर क्या होगा। ओके, सो इसका जो करेक्ट आंसर है very well done, Banwari Lal Purohit is the correct answer. इसका करेक्ट आंसर क्या है? बनवारी लाल पुरोहित। ठीक है, चलिए next question is Shanghai Cooperation Organisation Film Festival will be organised in which city from 27 to 31 January 2023? अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि जो एससीओ फिल्म फेस्टिवल है इसकी स्क्रीनिंग में कौन से फिल्म को स्क्रीन किया जाएगा, है ना। अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने ये क्वेश्चन पढ़ा था। अब आपसे ये पूछा जा रहा है कि ये जो आपका एससीओ फिल्म फेस्टिवल है ये कौन सी सिटी में होगा? ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जनवरी से ये स्टार्ट हो गया है और ये थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी तक होगा, तो ये कौन सी सिटी में होगा ये आपसे पूछा जा रहा है। इज इट बेंगलुरु, चेन्नई, अहमदाबाद और मुंबई? क्या होगा आंसर जल्दी से बताइए। बेंगलुरु, चेन्नई, अहमदाबाद और मुंबई।
क्या होगा आंसर जल्दी बताइए। Okay, very well done everyone. तो सब लोग यहाँ पर करेक्ट आंसर बता रहे हैं, दैट इज मुंबई। क्या है इसका correct answer? Mumbai is the correct answer. So Shanghai cooperation organisation film festival ये कहाँ पर होगा? ये मुंबई में ऑर्गेनाइज किया गया, ऑलरेडी ये आपका चल रहा है, ठीक है। The Election Commission of India has hosted the second international conference in which city? आपको बताना है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया यानी कि भारत के चुनाव आयोग ने किस शहर में दूसरे इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस जो दूसरा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, सम्मेलन है इसकी मेजबानी की? बेंगलुरु, न्यू दिल्ली, गुवाहाटी, अहमदाबाद। क्या होगा इसका answer? The Election Commission of India has hosted the second international conference in which city? Bengaluru, New Delhi, Guwahati, Ahmedabad. क्या होगा इसका आंसर जल्दी बताइए। Okay, very good. सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है न्यू दिल्ली। क्या है correct answer? New Delhi is the correct answer. So इसका जो सेकंड इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस है इसको ईसीआई ने कहाँ पर होस्ट किया? न्यू दिल्ली में होस्ट किया। अच्छा ये बताइए ईसीआई का फाउंडेशन कब हुआ था? ठीक है, इसी के फाउंडेशन के ओकेजन पर हम क्या सेलिब्रेट करते हैं? नेशनल वोटर्स डे सेलिब्रेट करते हैं। तो नेशनल वोटर्स डे ये कब सेलिब्रेट किया जाता है वो भी जल्दी से कमेंट करके बताइए। और तीसरा क्वेश्चन आपका ये है कि recently election commission of India ने बिहार का स्टेट आइकॉन किसी को डिक्लेयर किया है, तो उनका नाम क्या है? बिहार का स्टेट आइकॉन कौन बना है? और इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने किसको नेशनल आइकॉन डिक्लेयर किया है? इन तीनों क्वेश्चन का आंसर बताइए। बिहार का स्टेट आइकॉन कौन बना है, नेशनल आइकॉन कौन बना है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ और नेशनल वोटर्स डे ये कब सेलिब्रेट करते हैं? इन सारे क्वेश्चन का आंसर जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताइए। तब तक आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एंड और next question is who has been nominated as a special envoy for human rights in North Korea by US president Joe Biden. आपको बताना है अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन द्वारा उत्तर कोरिया में मानवाधिकारों के लिए विशेष दूत के रूप में किसे नामित किया गया है? Kamala Harris, Julie Turner, Hillary Clinton या फिर नैन्सी पेलोसी। क्या होगा इसका आंसर जल्दी से बताइए। Is it option number one, two, three और फोर? इसका आंसर क्या होगा? Okay, very good. सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है जूली टर्नर। क्या है correct answer? Julie Turner is the correct answer. Next one is who has been appointed as the chief operating officer of Tata Trust. आपको बताना है टाटा ट्रस्ट का चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर किसे अपॉइंट किया गया है, जल्दी बताइए। ऑप्शन नंबर वन, टू, थ्री और फोर। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? अपर्णा उपलौरी, लक्ष्मण नरसिम्हन, दिनेश कुमार शुक्ला या फिर किशोर कुमार बासा। इसका आंसर क्या होगा? Who has been appointed as the chief operating officer of Tata Trust? Tata Trust का चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर किसे अपॉइंट किया गया है?
Okay, very good. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है Aparna Uppaluri. So Aparna is the correct answer. चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर एंड और next question is Aska police station in which district of Odisha. Odisha का जो अस्का पुलिस स्टेशन है ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में है जिसको नंबर वन पुलिस स्टेशन का टाइटल दिया गया है? सो नंबर वन पुलिस स्टेशन जो बना है इसका नाम है अस्का पुलिस स्टेशन और ये ओडिशा में है। आपको बताना है ओडिशा के कौन से डिस्ट्रिक्ट में ये पुलिस स्टेशन है, मलकानगिरी, मयूरभंज, गंजम या फिर नन ऑफ दीज। जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। ऑप्शन नंबर वन, टू, थ्री और four. Okay, very good. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है गंजम। सो ओडिशा के गंजम डिस्ट्रिक्ट में जो अस्का पुलिस स्टेशन है इसको कंट्री का, आ, नंबर वन पुलिस स्टेशन डिक्लेयर किया गया है, ठीक है। Next question is the Union Ministry of Home Affairs has announced how many names for Padma Vibhushan. आपको बताना है इनमें से कितने लोगों को पद्म विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है, सिक्स, सेवन, एट और नाइन। क्या होगा आंसर जल्दी से बताइए। The Union Ministry of Home Affairs has announced how many names for Padma Vibhushan, six, seven, eight और nine. Okay, very good. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है सिक्स। कितने लोगों को पद्म विभूषण अवार्ड दिया गया है? सिक्स लोगों को दिया गया है। अब मुझे जल्दी से कमेंट करके बताइए पद्म भूषण अवार्ड कितने लोगों को दिया गया है, पद्मश्री अवार्ड कितने लोगों को दिया गया है एंड टोटल पद्म अवार्ड कितने लोगों को दिया गया है, ठीक है। सो टोटल पद्म अवार्ड कितने लोगों को दिया गया है, पद्म भूषण कितने लोगों को दिया गया है और पद्मश्री अवार्ड कितने लोगों को दिया गया है। सारे का आंसर जल्दी से कॉमेंट करके बताइए। जितने क्वेश्चंस मैं पूछ रही हूँ सारे का आंसर आप लोग बताते रहिए, ठीक है। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर and next one is which of the following state has celebrated the third edition of the annual orange festival. आपको बताना है इनमें से कौन से स्टेट ने रिसेंटली एनुअल ऑरेंज फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया है। एनुअल ऑरेंज फेस्टिवल कहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है और इसने रिसेंटली थर्ड एडिशन को क्या किया है, सेलिब्रेट किया है। Is it Tripura, West Bengal, Nagaland और मणिपुर? क्या होगा आंसर? त्रिपुरा, वेस्ट बंगाल, नागालैंड या फिर मणिपुर? वेरी गुड। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है नागालैंड। क्या है correct answer? Nagaland is the correct answer. So Nagaland ने recently third edition of the orange festival क्या किया है, सेलिब्रेट किया है। तो इससे क्वेश्चन सिंपली क्या बन सकता है कि ऑरेंज फेस्टिवल कहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है, नागालैंड में, और इस बार इन्होंने कौन सा एडिशन सेलिब्रेट किया, तो आंसर क्या होगा, थर्ड एडिशन, ठीक है। Okay, next question is the World Economic Forum has chosen which city to set up its center for the fourth industrial revolution focused on health care and life sciences. आपको बताना है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने स्वास्थ्य सेवा और जीवन विज्ञान पर केंद्रित जो हमारी फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन है इसके लिए आ, सेंटर किस कौन सी सिटी को सेलेक्ट किया है, बेंगलुरु, हैदराबाद, चेन्नई, न्यू दिल्ली। क्या होगा इसका answer? Is it Bengaluru, is it Hyderabad, is it Chennai और is it New Delhi?
Okay, very good. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है हैदराबाद। क्या है correct answer? Hyderabad is the correct answer. तो आप में से बहुत से लोगों ने करेक्ट आंसर बताया है, दैट इज हैदराबाद। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर एंड और next question is which bank has awarded the best small bank award 2022 in the best bank survey for the year 2022? आपको बताना है इनमें से कौन से बैंक को, अभी थोड़ी देर पहले हमने इस क्वेश्चन को पढ़ा था बट वो चेंज था, उसमें हमने बताया था कि कौन से बैंक को ये अवार्ड दिया गया है, उसमें हमने ईयर पूछा था। अब इसमें हम आपसे ये पूछ रहे हैं कि 2022 के लिए वो कौन सा बैंक है जिसको best bank survey of the year 2022 का अवार्ड दिया गया है। तो इसके पहले ये क्वेश्चन हमने किया था बट क्वेश्चन आपका चेंज था, वहां पर बैंक का नाम मेंशन था, ईयर पूछा गया था, यहाँ पर ईयर बताया गया है और बैंक का नाम पूछा गया है। तो जल्दी से बताइए आंसर क्या होगा, आज ही के सेशन में पढ़ा है हमने इसको, जल्दी बताइए क्या होगा। Okay, very well done everyone. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक। क्या है correct answer? Tamilnad Mercantile Bank is the correct answer. Next question is which of the following film has bagged the Golden Kailash Award for the best movie at the 8th edition of the Ajanta Ellora Film Festival? आपको बताना है निम्नलिखित में से किस फिल्म ने अजंता एलोरा फिल्म समारोह के आठवें संस्करण में, मतलब इसका जो एट्थ एडिशन था उसमें गोल्डन कैलाश अवार्ड को जीता है। Nanera, Chidibala, the Kashmir Files, none of the none of the above. क्या होगा इसका आंसर? जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। अजंता एलोरा फिल्म फेस्टिवल में गोल्डन कैलाश अवार्ड इनमें से कौन सी फिल्म ने जीता है? Very well done everyone. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है नानेरा। क्या है correct answer? Nanera is the correct answer. और अगर हम कश्मीर फाइल्स की बात करें तो अभी रिसेंटली इसको ऑस्कर के लिए क्या किया गया है, शॉर्टलिस्ट किया गया है। Next question is which Indian has been ranked number two globally on the Brand Guardianship Index 2023? इनमें से कौन से इंडियन को ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2023 में सेकंड पोजीशन पर रखा गया है? अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में ये नंबर वन पर है और अगर हम ग्लोबली बात करें तो ये सेकंड नंबर पर है। इनका नाम क्या है? गौतम अडानी, सुनील भारती मित्तल, मुकेश अंबानी या फिर आनंद महिंद्रा। क्या होगा इसका आंसर? जल्दी बताइए। गौतम अडानी, सुनील भारती मित्तल, मुकेश अंबानी या फिर Anand Mahindra. Okay very good. So सब लोग करेक्ट आंसर बता रहे हैं, दैट इज मुकेश अंबानी। क्या है correct answer? Mukesh Ambani is the correct answer. Next one is a rare orange coloured bat was spotted in which national park in Chhattisgarh? अभी रिसेंटली छत्तीसगढ़ के किसी नेशनल पार्क में ऑरेंज कलर का बैट ये स्पॉट किया गया, फाइंड आउट किया गया। आपको बताना है छत्तीसगढ़ का वो कौन सा नेशनल पार्क है जहां पर ये ऑरेंज बैट को स्पॉट किया गया। Indravati national park, Kanger valley national park, Gugamal national park या फिर मौलिंग नेशनल पार्क। क्या होगा इसका आंसर? छत्तीसगढ़ का वो कौन सा नेशनल पार्क है जहां पर इस ऑरेंज कलर्ड बैट को क्या किया गया, स्पॉट किया गया, उसको देखा गया, उसको फाइंड आउट किया गया।
जल्दी बताइए क्या होगा answer. Okay, very well done everyone. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है कांगेर वैली नेशनल पार्क। क्या है? Kanger valley national park is the correct answer. Next one is who has announced an additional grant of 100 million Maldivian rupiah for community development project in Maldives. So Maldives में सामुदायिक विकास परियोजनाओं के लिए 100 मिलियन मालदीव रुपया के अतिरिक्त अनुदान की घोषणा इनमें से किसने की है? कौन से मिनिस्टर ने? नरेंद्र मोदी, राजनाथ सिंह, अमित शाह या फिर डॉक्टर एस जयशंकर। क्या होगा इसका आंसर? नरेंद्र मोदी, राजनाथ सिंह, अमित शाह या फिर डॉक्टर एस जयशंकर। जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। Okay, very good. सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है डॉक्टर एस जयशंकर। क्या है correct answer? Doctor S Jaishankar is the correct answer. Next one is the Ministry of Tourism will organize which edition of the Global Tourism Investor Summit from 10th to 12th April at Pragati Maidan, New Delhi. आपको बताना है मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म इनमें से ग्लोबल टूरिज्म इन्वेस्टर समिट के कौन से एडिशन को ऑर्गेनाइज करेगी। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, ये कौन सा एडिशन होगा ग्लोबल टूरिज्म इन्वेस्टर का जिसको मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाएगा फ्रॉम टेंथ टू ट्वेल्थ अप्रैल, और कहाँ पर होगा ये? न्यू दिल्ली में होगा। जल्दी बताइए कौन सा एडिशन है ये, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या फिर fourth? Is it first, second, third और fourth? Okay, very good. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है फर्स्ट। ये पहली बार हो रहा है, ठीक है। तो ये कौन सा एडिशन है? ये आपका फर्स्ट एडिशन होगा। Next one is who has been appointed as the new chief executive officer of Vedanta's Cairn Oil and Gas. आपको बता, आ, बताना है वेदांता के केर्न ऑयल एंड गैस के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Aruna Miller, Nick Walker, Sonia Guajajara, Manpreet Monika Singh. क्या होगा इसका आंसर? जल्दी बताइए। Who has been appointed as the new chief executive officer of Vedanta's Cairn Oil and Gas? Okay, very well done. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है निक वॉकर। क्या है correct answer? Nick Walker is the correct one. Next one is which of the following has organized the second edition of the Sain Ranshetram 2.0 from the October 2022 to January 2023? आपको बताना है इनमें से आ, कौन से ऑर्गेनाइजेशन ने अक्टूबर 2022 से जनवरी 2023 तक सैन्य रणक्षेत्रम 2.0 के दूसरे संस्करण को इन्होंने क्या किया, ऑर्गेनाइज किया। Indian coast guard, Indian army, Indian air force या फिर इंडियन नेवी, इनमें से कौन से ऑर्गेनाइजेशन ने सैन्य रणक्षेत्रम 2.0 को ऑर्गेनाइज किया और कौन सा एडिशन है ये? इसका सेकेंड एडिशन है। जल्दी बताइए क्या होगा आंसर। ऑप्शन नंबर 1, 2, 3 और 4।
वेरी गुड। सो यहाँ पर सब लोग करेक्ट आंसर बता रहे हैं, दैट इज इंडियन आर्मी। क्या है correct answer? Indian army is the correct answer. Next one is who has become Maryland's first Indian American lieutenant governor. आपको बताना है मैरीलैंड की पहली इंडियन अमेरिकन लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन बनी है? अरुणा मिलर, शांति कुमारी, सोनिया गुआजाजारा या फिर मनप्रीत मोनिका सिंह। क्या होगा इसका आंसर? अरुणा मिलर, शांति कुमारी, सोनिया गुआजाजारा या फिर मनप्रीत मोनिका सिंह। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? अच्छा, शांति कुमारी की बात करें तो ये तेलंगाना की चीफ सेक्रेटरी बनी है। सोनिया गुआजाजारा की अगर हम बात करें तो ब्राज़ील में इंडिजिनस पीपल के लिए जो मिनिस्ट्री बनी है पहली बार, उसकी ये पहली मिनिस्टर बनी है। मनप्रीत मोनिका सिंह जी की अगर हम बात करें तो ये फर्स्ट, आ, सिख वीमेन जज बनी है, है ना, पहले सिख वीमेन जज बनी है यूनाइटेड स्टेट की। बचा क्या? अरुणा मिलर। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Aruna Miller is the correct answer. ठीक है, सो मैरीलैंड की जो पहली इंडियन अमेरिकन लेफ्टिनेंट गवर्नर बनी है, इनका नाम क्या है? इनका नाम है Aruna Miller. Next one is who will be the chief guest at the seventy fourth Republic Day function of India. अभी जो रिपब्लिक डे सेलिब्रेट किया गया था, सेवेंटी फोर्थ एडिशन था इसका, इसमें किसको as a chief guest invite किया गया था? सो इजिप्ट के जो प्रेसिडेंट हैं, है ना, उनको बुलाया गया था। उनका नाम क्या है? जल्दी से बताइए, इजिप्ट के प्रेसिडेंट का क्या नाम है जिनको सेवेंटी फोर्थ रिपब्लिक डे फंक्शन में as a chief guest appoint, sorry invite किया गया था? Very well done everyone. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है अब्दुल फताह अल सीसी, है ना। इसका आंसर क्या है? Abdel Fattah al Sisi is the correct answer. चलिए next one is which state government is planning to make the state as the first green energy state by the end of the 2025। आपको बताना है इनमें से वो कौन सा स्टेट है जिन्होंने ये डिसाइड किया है कि वो 2025 के एंड तक खुद को as a green energy state क्या करेंगे, डिक्लेयर करेंगे। मध्य प्रदेश, केरला, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश। क्या होगा इसका आंसर? मध्य प्रदेश, केरला, राजस्थान या फिर हिमाचल प्रदेश। जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। Okay, very well done everyone. So सब लोग यहाँ पर करेक्ट आंसर बता रहे हैं, दैट इज हिमाचल प्रदेश। क्या है correct answer? Himachal Pradesh is the correct answer. Next one is Prime Minister Narendra Modi named how many island of the Andaman and Nicobar Island? Andaman Nicobar island के कितने आइलैंड को पीएम मोदी जी ने जो परमवीर चक्र अवार्डीज हैं उनके नाम पर उसका नाम रखने का इन्होंने अनाउंसमेंट किया है on the occasion of the Parakram Diwas. अब यहाँ पर मुझे एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग और बता दीजिए कि पराक्रम दिवस ये कब सेलिब्रेट किया जाता है और किसकी बर्थ एनिवर्सरी को मार्क करने के लिए पराक्रम दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, तो पराक्रम दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है, किसकी बर्थ एनिवर्सरी को मार्क करने के लिए ये डे सेलिब्रेट किया जाता है, ये आपको बताना है। और इसका आंसर बताना है कि पराक्रम दिवस के ओकेजन पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अंडमान एंड निकोबार के कितने आइलैंड को जो परमवीर चक्र अवार्डीज हैं उनके नाम पर रखने का इन्होंने अनाउंसमेंट किया है। 21, 28, 26 या फिर 24। क्या होगा आंसर?
Very well done. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है 21। क्या है correct answer? 21 is the correct answer. So 21 ऐसे आइलैंड है जिनका नाम परमवीर चक्र अवार्डीज के नाम पर रखा जाएगा। Who has been appointed as the new chief of the Director General of the Civil Aviation? आपको बताना है Director General of Civil Aviation के नए चीफ कौन बने हैं? विक्रम देवदत्त, रमेश खांडुला, अनिल शर्मा या फिर सुनील कुमार। क्या होगा इसका आंसर? जल्दी से बताइए, बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है ये। Who has been appointed as the new chief of the Directorate General of Civil Aviation? So Directorate General of Civil Aviation के नए चीफ कौन बने हैं? विक्रम देवदत्त, रमेश कांजुला, अनिल शर्मा या फिर Sunil Kumar. Okay very good. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है विक्रम देवदत्त। क्या है correct answer? Vikram Devdutt is the correct answer. Next one is the Indian Navy has organized a 6 day long mega biennial tri service amphibious exercise AMFEX 2023 in which state? आपको बताना है एक्सरसाइज एम्फेक्स 2023 ये आपका कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया? इंडियन नेवी के द्वारा। मिजोरम, त्रिपुरा, आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड। क्या होगा इसका आंसर? जल्दी से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। थोड़ा जल्दी जल्दी आंसर बताइए आप लोग, आप लोगों के कमेंट्स बहुत लेट आ रहे हैं। <coughs> Mizoram, Tripura, Andhra Pradesh, Uttarakhand. Okay very well done everyone. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आंध्र प्रदेश। क्या है correct answer? Andhra Pradesh is the correct answer. Very good. So सब लोग यहाँ पर करेक्ट आंसर बता रहे हैं, that is Andhra Pradesh. Next one is which of the following armed forces is conducting ops alert exercise. आपको बताना है इनमें से कौन सा armed force ops alert exercise को कंडक्ट करा रहा है। आईटीबीपी, सीआईएसएफ, बीएसएफ या फिर आईसीजी। इसका आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। आईटीबीपी, सीआईएसएफ, बीएसएफ या फिर आईसीजी। क्या होगा इसका answer? Very well done everyone. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है BSF, that is border security force, है ना। सो जो ऑप्स एक्सरसाइज है, ऑप्स अलर्ट एक्सरसाइज, इसको किसके द्वारा कंडक्ट कराया गया? BSF, that is border security force के द्वारा इसको कंडक्ट कराया गया। Next one is who has been appoint, uh, awarded the Pandit Hari Prasad Chaurasia life time achievement award. आपको बताना है Pandit Hari Prasad Chaurasia life time achievement पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? Doctor Rahul Srivastava, doctor Prabha Atre, doctor Rajiv Dixit या फिर डॉक्टर उमेश मिश्रा। क्या होगा answer? Who has been awarded the Pandit Hari Prasad Chaurasia life time achievement award? जल्दी बताइए। ऑप्शन नंबर 1, 2, 3 और 4। क्या होगा इसका answer? Okay very well done everyone. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है doctor Prabha Atre. So doctor Prabha Atre को Pandit Hari Prasad Chaurasia life time achievement award से क्या किया गया? सम्मानित किया गया।
Next one is which day is celebrated as the International Day of Education globally. आपको बताना है इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? ट्वेंटी फोर्थ जनवरी, ट्वेंटी सेकेंड जनवरी, ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी या फिर ट्वेंटी जनवरी। और इसके अलावा आपको ये भी बताना है कि नेशनल एजुकेशन डे कब सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, नेशनल एजुकेशन डे ये कब सेलिब्रेट किया जाता है आपको ये भी बताना है। और इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन ये कब सेलिब्रेट किया जाता है, इसका ऑप्शन आपके सामने है। दोनों क्वेश्चन का आंसर बताइए, इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन और नेशनल एजुकेशन डे, ये दोनों डे कब सेलिब्रेट किए जाते हैं? Very well done. So twenty fourth जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन और इलेवेंथ नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है नेशनल एजुकेशन डे। ठीक है, चलिए next one is who to be Biden's new White House chief of staff. आपको बताना है जो बाइडेन का नया White House chief of staff किसको अपॉइंट किया गया? आशीष झा, पीटर ऑर्सजैग, जेफ जाइंट्स या फिर रोसेल वैलेंस्की। क्या होगा इसका आंसर? जल्दी बताइए, जो बाइडेन का नया White House chief of staff किसे अपॉइंट किया गया? Okay, very well done everyone. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है जेफ जाइंट्स। क्या है? Jeff Zients is the correct answer. Next one is in India January 24 is marked as which of these days. आपको बताना है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी को इनमें से कौन सा डे सेलिब्रेट किया जाता है? National education day, national women's day, national peace day या फिर नेशनल गर्ल चाइल्ड डे। क्या होगा इसका आंसर? ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी को हम कौन सा डे सेलिब्रेट करते हैं? Very good. So twenty fourth of January को हम सेलिब्रेट करते हैं national girl child day, child day. अब आपको मुझे ये बताना है कि international day of girl child ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? नेशनल गर्ल चाइल्ड डे ये तो सेलिब्रेट किया जाता है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी को। नेशनल गर्ल चाइल्ड डे ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये सेलिब्रेट किया जाता है आपका इलेवेंथ ऑफ अक्टूबर को। ठीक है, चलिए next one is the first meeting of the youth twenty group will be held in which city from six to eighth February. आपको बताना है यूथ ट्वेंटी ग्रुप की जो पहली मीटिंग है ये कौन से सिटी में ऑर्गेनाइज की जाएगी? बेंगलुरु, न्यू दिल्ली, गुवाहाटी, अहमदाबाद। जी ट्वेंटी की जितनी भी मीटिंग्स है उसका कंप्लीट लिस्ट इस टाइम मैं आपको डेली क्लास में प्रोवाइड करा रही हूँ, तो अगर आपके पास वो लिस्ट नहीं है तो क्लास को आप देख लीजिए और उसको नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि जी ट्वेंटी ये एक ऐसा टॉपिक है जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो कंप्लीट लिस्ट मैंने आपको प्रोवाइड किया है, उसको आप देख लीजिएगा। रैंडमली आप कोई भी क्लास देखेंगे, चाहे वो कल की हो चाहे वो परसों की है, तो उसमें आपको कंप्लीट लिस्ट मिल जाएगा। ठीक है, चलिए इसका आंसर क्या होगा? Very good. So Guwahati is the correct answer. इसका करेक्ट आंसर क्या है? Guwahati. Next one is the fourth international trade fair of millets and organic product has been organised in which city. आपको बताना है बाजरा और जैविक उत्पादों का जो चौथा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला है ये किस शहर में आयोजित किया गया? बेंगलुरु, न्यू दिल्ली, भुवनेश्वर, अहमदाबाद। क्या होगा इसका आंसर जल्दी से बताइए। बेंगलुरु, न्यू दिल्ली, भुवनेश्वर या फिर Ahmedabad. Fourth international trade fair of millets and organic product ये कौन सी सिटी में ऑर्गेनाइज किया गया?
वेरी गुड। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बेंगलुरु। क्या है correct answer? Bengaluru is the correct answer. चलिए next one is according to an EY report when will India become a 26 trillion dollar economy? EY report के अकॉर्डिंगली कौन से ईयर तक इंडिया की जो इकोनॉमी है वो 26 ट्रिलियन डॉलर तक बन जाएगी? 2027, 2037, 2047 या फिर 2057। तो इंडिया के आज़ादी के जब 100 वर्ष पूरे हो जाएंगे उस वर्ष को क्या किया गया है, उस ईयर को टारगेट रखा गया है और वो ईयर कौन सा है आपका 2047। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? 2047 इज द करेक्ट आंसर। और 2047 में इंडिया की आज़ादी के 100 साल पूरे हो जाएंगे। चलिए next one is which states police और union territories department spearheaded the cyber congress initiative. आपको बताना है साइबर कांग्रेस पहल का नेतृत्व इनमें से कौन से स्टेट ने किया? ओडिशा, केरला, नागालैंड, तेलंगाना। <clears throat> क्या होगा इसका आंसर? सॉरी जल्दी बताइए। Orissa, Kerala, Nagaland, Telangana. Okay very good. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है तेलंगाना। क्या है correct answer? Telangana is the correct answer. Next one is recently which states Etalin hydro electric project has been cancelled by the forest advisory committee. आपको बताना है हाल ही में किस राज्य की एटालिन जल विद्युत परियोजना को वन सलाहकार समिति के द्वारा रद्द कर दिया गया? अरुणाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या फिर वेस्ट बंगाल। क्या होगा इसका आंसर? अरुणाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, वेस्ट बंगाल। जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। वेरी गुड। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है अरुणाचल प्रदेश। क्या है correct answer? Arunachal Pradesh is the correct answer. Next one is Ladakh Lieutenant Governor R K Mathur has launched the unique land parcel identification number in Leh. How many digits in the UL pin number? आपको बताना है रिसेंटली जो लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं आर के माथुर जी, इन्होंने unique land parcel identification number को लॉन्च किया है। ये जो आपका न-, पिन है ये जितने भी लैंड होल्डर्स हैं उनको प्रोवाइड किया जाएगा, जिससे जो लैंड रिकॉर्ड है उसको डिजिटाइज किया जा सके, है ना, उसका एक डिजिटल रिकॉर्ड मेंटेन करके रखा जा सके। आपको बताना है ये जो पिन है इसमें कितने डिजिट्स होंगे, 11, 12, 13 या फिर 14। ये जो यूएल पिन है इसमें कितने डिजिट्स होंगे? वेरी गुड। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है 14। क्या है correct answer? 14। सो यूएल पिन में आपके, आ, कितने डिजिट्स होंगे? 14 डिजिट्स होंगे। ठीक है। Next one is the International Hockey Federation has partnered with which of the following for hockey development and men's World Cup 2023। आपको बताना है अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने हॉकी विकास और पुरुष विश्व कप 2023 के लिए निम्नलिखित में से किसके साथ भागीदारी की है? JSP foundation, Jindal organisation, Reliance foundation या फिर अक्षय पात्रा फाउंडेशन। क्या होगा इसका आंसर? जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा? JSP foundation, Jindal organisation, Reliance foundation या फिर अक्षय पात्रा फाउंडेशन।
Very good. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है जेएसपी फाउंडेशन। क्या है correct answer? JSP foundation is the correct answer. Next one is which of the following small finance bank has won the prestigious Inclusive Finance India Award 2022? आपको बताना है इनमें से कौन से स्मॉल फाइनेंस बैंक ने इंक्लूसिव फाइनेंस इंडिया अवार्ड 2022 को जीता है। AU small finance bank, capital small finance bank, ESAF small finance bank या फिर इक्विटस स्मॉल फाइनेंस बैंक। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ESAF small finance bank. क्या है correct answer? ESAF small finance bank is the correct answer. चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर and our next question is which state has received Subhash Chandra Bose Aapda Prabandhan Puraskar 2023 for excellence in disaster management for the year 2023? आपको बताना है इनमें से कौन से स्टेट ने सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार को जीता है? महाराष्ट्र, तमिलनाडु, ओडिशा या फिर केरला। क्या होगा इसका आंसर? महाराष्ट्र, तमिलनाडु, उड़ीसा, केरला। Very good. सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है उड़ीसा। क्या है correct answer? Orissa is the correct answer. Next one is Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar 2023 have been conferred upon how many children for their exceptional achievement in six categories? Simple सा क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार कितने चिल्ड्रन को दिया गया? 11, 21, 31 या फिर 41? क्या होगा इसका आंसर? कितने चिल्ड्रन को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? और इसका जो करेक्ट आंसर है वो है 11। क्या है correct answer? 11 is the correct answer. Clear हो गया? Okay, very well done everyone. चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर and our next question is Himachal Pradesh has celebrated its 53rd statehood day on which day? आपको बताना है हिमाचल प्रदेश का हैप्पी बर्थडे कब होता है? 25th of January, 26th of January, 24th of January या फिर 27th ऑफ जनवरी। अभी हम लोगों ने हिमाचल प्रदेश का बर्थडे सेलिब्रेट किया था, यूपी का भी बर्थडे सेलिब्रेट किया था, है ना? तो आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि हिमाचल प्रदेश का हैप्पी बर्थडे कब होता है, जल्दी से बताइए। 25th जनवरी, 26th जनवरी, 24th जनवरी या फिर 27th January. Very well done everyone. इसका जो करेक्ट आंसर है वो है 25th जनवरी, है ना? क्या है correct answer? 25th January is the correct answer. Next question is Padma Bhushan awardee Balkrishna Doshi passed away recently at the age of 95. He is related to which field? आपको बताना है पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किए गए बालकृष्ण दोषी जी, जिनका हाल ही में 95 ईयर की एज में देहांत हो गया, वो कौन सी फील्ड से बिलोंग करते हैं? क्या वो एक पॉलिटिशियन थे, वो एक आर्किटेक्ट थे, वो एक एक्टर थे या फिर वो एक राइटर थे? क्या होगा आंसर? बालकृष्ण दोषी जिनको पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है, इनका हाल ही में 95 ईयर की एज में देहांत हो गया, वो कौन सी फील्ड से बिलोंग करते हैं? सो वो एक आर्किटेक्ट थे। ठीक है, क्या होगा correct answer? Architect is the correct answer. Okay, next one is who has inaugurated the demo run of inland water vessel powered by methanol blended diesel. आपको बताना है मेथेनॉल ब्लेंडेड डीजल द्वारा संचालित अंतर्देशीय जलपोत के डेमो रन का उद्घाटन किसने किया? नरेंद्र मोदी, पीयूष गोयल, हरदीप सिंह पुरी या फिर राजनाथ सिंह? क्या होगा इसका आंसर? जल्दी बताइए। नरेंद्र मोदी, पीयूष गोयल, हरदीप सिंह पुरी या फिर Rajnath Singh? Very good. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है हरदीप सिंह पुरी। क्या है correct answer? Hardeep Singh Puri is the correct answer. Next one is in which state did agriculture minister Badal Patralekh launch rupees 462.32 crore water conservation scheme? आपको बताना है कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने किस राज्य में 462.32 करोड़ रुपए के जल संरक्षण योजना का शुभारंभ किया? झारखंड, असम, उड़ीसा, केरला। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? जल्दी बताइए। Is it Jharkhand, is it Assam, is it Orissa, is it Kerala? Very good. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है झारखंड। क्या है correct answer? Jharkhand is the correct answer. Next one is in which state will men marrying girls under 14 be booked under the POCSO Act? आपको बताना है किस राज्य में 14 साल से कम उम्र की लड़कियों से शादी करने वाले पुरुषों पर पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज किया जाएगा। गुजरात, बिहार, असम, हरियाणा। क्या होगा इसका answer? And this is also one of the most important question. So वो कौन सा स्टेट है जहां पर 14 साल से कम उम्र की लड़कियों से शादी करने वाले पुरुषों पर पॉक्सो एक्ट के तहत क्या किया जाएगा, मामला दर्ज किया जाएगा। So Gujarat, Bihar, Assam, Haryana. Very good, Assam is the correct answer. इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है असम। चलिए next one is in which country was a medical emergency declared in the Yanomami territory after report of children's death from mal, uh, malnutrition? So कुपोषण से बच्चों की मौत की खबरों के बाद यानोमामी क्षेत्र में किस देश ने मेडिकल इमरजेंसी को क्या किया है, डिक्लेयर किया है? छठ, चिली, ब्राजील, ब्रुनेई। क्या होगा इसका आंसर? वेरी गुड, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ब्राजील। क्या है correct answer? Brazil is the correct answer. यहाँ पर क्या किया गया है, मेडिकल इमरजेंसी को डिक्लेयर किया गया है because of the death of the children due to malnutrition, है ना, कुपोषण की वजह से बच्चों की जो डेथ हो रही थी इसकी वजह से यहाँ पर क्या किया गया है, मेडिकल इमरजेंसी डिक्लेयर किया गया है। Next question is which diesel electric Kalvari class submarine was commission by the Indian Navy? आपको बताना है हाल ही में भारतीय नौसेना ने कौन सी डीजल इलेक्ट्रिक कलवरी श्रेणी की पनडुब्बी को कमीशन किया है? सिक्स्थ, फोर्थ, फिफ्थ, थर्ड। क्या होगा इसका आंसर? आपको बताना है कौन से नंबर का वो सबमरीन है। ओके, वेरी गुड। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है फिफ्थ। क्या है correct answer? Fifth is the correct answer. Next one is in which city did the American India Foundation inaugurate its first STEM innovation and learning center? आपको बताना है अमेरिकन इंडिया फाउंडेशन ने किस शहर में अपने पहले STEM innovation and learning centre का उद्घाटन किया? चेन्नई, नोएडा, इंदौर, बेंगलुरु। क्या होगा इसका आंसर? चेन्नई, नोएडा, इंदौर, बेंगलुरु। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा?
वेरी गुड। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है चेन्नई। क्या है correct answer? Chennai is the correct answer. Next one is who among the following has chaired the 10th meeting of the Group of Infrastructure Committee in New Delhi? So निम्नलिखित में से किसने नई दिल्ली में ग्रुप ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर कमिटी की 10वीं बैठक की अध्यक्षता की? अनुराग ठाकुर, पीयूष गोयल, जितेंद्र सिंह या फिर नितिन गडकरी। फटाफट से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। क्या वो अनुराग ठाकुर जी हैं, पीयूष गोयल जी हैं, जितेंद्र सिंह जी हैं या फिर नितिन गडकरी? क्या होगा आंसर? वेरी गुड। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है नितिन गडकरी। क्या है correct answer? Nitin Gadkari is the correct answer. Next one is which state has launched phase 2 of the India's first government run veterinary ambulance network by flagging off an additional 165 veterinary ambulance unit. आपको बताना है इनमें से कौन से स्टेट ने इंडिया का जो पहला गवर्नमेंट रन वेटनरी एम्बुलेंस है, वेटनरी एम्बुलेंस मतलब जो एम्बुलेंस एनिमल्स के लिए होता है, है ना, उसके लिए इसका जो सेकंड फेज है कौन से स्टेट ने इसको लॉन्च किया है और उसमें 165 एम्बुलेंसेज को इन्होंने क्या किया है, लॉन्च किया। आंसर क्या होगा? इसका जो पहला फेज है ये आपका 2021 में लॉन्च किया गया था और अभी रिसेंटली इसका सेकंड फेज लॉन्च किया गया। स्टेट कौन सा है जिन्होंने पहला गवर्नमेंट रन वेटनरी एम्बुलेंस के सेकेंड फेज को लॉन्च किया है? वेरी गुड। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आंध्र प्रदेश। क्या है correct answer? Andhra Pradesh is the correct answer. Next one is the G twenty startup twenty engagement group will hold its inception meeting in which city? आपको बताना है G twenty startup twenty engagement group किस शहर में अपनी स्थापना बैठक को आयोजित करेगा? बेंगलुरु, हैदराबाद, चेन्नई, नोएडा। क्या होगा आंसर जल्दी से बताइए। Is it Bengaluru, Hyderabad, Chennai और नोएडा? और इसका जो करेक्ट आंसर है वो है हैदराबाद। क्या है correct answer? Hyderabad is the correct answer. Next one is who has been appointed as the chairman of Amul. आपको बताना है अमूल के अध्यक्ष के रूप में इनमें से किसको नियुक्त किया गया है? महेंद्र शाह, राजेश वर्मा, राज शुक्ला या फिर संबल भाई बी पटेल। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? अमूल का चेयरमैन किसे अपॉइंट किया गया है? Okay, very well done everyone. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है संबल भाई बी पटेल। क्या है correct answer? Sambal Bhai B Patel is the correct answer. Next one is international customs day is celebrated every year on which day globally. आपको बताना है अंतरराष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस ये हर साल कब मनाया जाता है? Twenty six of January, twenty seventh January, twenty eighth January या फिर ट्वेंटी नाइन्थ जनवरी। क्या होगा इसका correct answer? International custom day ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये उसी दिन सेलिब्रेट किया जाता है जिस दिन हमारा रिपब्लिक डे होता है, है ना, तो ये भी सेलिब्रेट किया जाता है ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जनवरी को। ठीक है, चलिए next one is who is author of the book titled India's knowledge supremacy the new dawn. आपको बताना है India's knowledge supremacy the new dawn के ऑथर कौन है? अमर्त्य सेन, डॉक्टर अश्विन फर्नांडिस, शशि थरूर या फिर पुलापरे बालकृष्णन। क्या होगा इसका correct answer?
जल्दी बताइए। ओके वेरी गुड। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है डॉक्टर अश्विन फर्नांडिस। तो doctor Ashwin Fernandes is the correct answer. Next one is President Draupadi Murmu has approved how many gallantry award to armed forces personnel. So कितने gallantry award president Draupadi Murmu ji के द्वारा अप्रूव किए गए? 212, 312, 412 या फिर 512। क्या होगा इसका correct, uh, correct answer? Okay very good. So 412 is the correct answer. So ये हमारा पूरे वीक का रिवीजन था। इस पूरे वीक में हमने जो भी पढ़ा था उसको हम लोगों ने क्या किया, आज की क्लास में रिवाइज कर लिया। और अब हम आते हैं हमारे आज के होमवर्क क्वेश्चन पर। हमारा आज का जो होमवर्क क्वेश्चन है वो है renowned sand artist Sudarshan Patnaik has recently created the world's largest hockey sculpture on the bank of which river in Odisha. आपको बताना है उड़ीसा के कौन से रिवर के तट पर इन्होंने जो वर्ल्ड का लार्जेस्ट हॉकी है उसका, आ, उसको इन्होंने बनाया था। ठीक है, तो इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइएगा। जो इसका आंसर बताएगा वो बनेगा हमारा चैंपियन और उसका नाम हम कल के सेशन के स्टार्टिंग में डिक्लेयर करेंगे। सो आज के लिए फिलहाल बस इतना ही है। नेक्स्ट हम आपसे मिलते हैं कल सुबह साढ़े छः बजे हमारे मॉर्निंग करंट अफेयर क्लास में। Till then bye bye guys, take care, thank you so much.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.